Rajasthan के उप मुख्यमंत्री और उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर Prem Chand Bairwa जी ने बयान दिया है कि छात्र संघ चुनाव नहीं होंगे। यह bjp सरकार का छात्र विरोधी फैसला है। मैं इसकी कड़े शब्दों में निंदा करता हूं, क्योंकि छात्र राजनीति लोकतंत्र की पहली सीढ़ी होती है। इसमें जो छात्र पढ़ने आते हैं वो अपना नेता चुनते हैं और यही नेता, छात्र नेता, जो तानाशाही प्रशासन होता है कॉलेज और विश्वविद्यालय का, उनके खिलाफ मोर्चा खोलता है, उनकी नाक में नकेल डालने का काम करते हैं और यही छात्र नेता आगे चल के भविष्य की राजनीति का भी हिस्सा बनते हैं और कहीं ना कहीं विधायक और एम पी बनने का भी इनको मौका मिलता है। और bjp सरकार इस कदर घबरा गई है अपनी छात्र विरोधी नीतियों से और सरकार के कामकाज से कि ये नौजवान, ये कॉलेज विश्वविद्यालय में पढ़ने वाले छात्र उनसे सवाल ना पूछ लें, इसको घबराकर वो छात्र संघ चुनाव बंद करना चाहती है। मैं bjp सरकार को चेतावनी देना चाहता हूं कि आप इस पर पुनर्विचार करें, नहीं तो ये NSUI राजस्थान के कार्यकर्ता आपकी सरकार की ईंट से ईंट बजा देंगे और आपको जवाब देना पड़ेगा। छात्र संघ चुनाव चालू करवाने पड़ेंगे। जब तक छात्र संघ चुनाव चालू नहीं हो जाते हैं, NSUI का कार्यकर्ता आपके खिलाफ मोर्चा खोल के खोलता रहेगा और आपकी जो छात्र विरोधी नीतियां हैं उनके खिलाफ लड़ता रहेगा। NSUI प्रदेश अध्यक्ष Vinod Jakhar.